आज पर एक नहीं जगा जा रहे हैं और बसके तो जाके ही पता चलेगा है कि हम जा गया रहे हैं तो अब हम रस्ते में और उससर्फ चलते हैं देखते हैं कि माजरा क्या है अब हम वहां पहुंच गये हैं यहां में जाना प्राइब करेंगा है तो जी अब हम वहां पहुंच गये हैं यहां में जाना था आपको मेरे पीछे पिंज्रा नजर आ रहा हो गा और जंगल जैसा महौल नजर आ रहा हो गा जी है यह भी जंगल ही तकरीबड़ और बेशिकली मैं आ जाया हूं सुफारी पार्क में क्योंक एक बड़ी खुशखँखबरी आई एक ही है यहां पर मौज तो आज बड़ा खुशी का महौल है सफारी पार्क में और इनकी पैदाइश पे जो हो खुशी मनाई जा रही है जहां तक हिरन का अलोग है सामने आप दिख सकते हैं कि पिंजरा है लेकिन चूंके मेरे जो जितने भी वीडियो होते हैं करहा होोग है जो लेकिसरो बार्क चाहिए जार हैं जाँ बरते हृपिरा वे का अलोग मुष्म। फबसे होग जां को ररते हैं नुष्म। सफारी पार्क में बड़ा खोशी का महला है खोशी भी आई है और उसके साथ साथ मीडिया के नुमाइंदों की जो है वो आमद जोग दर जोग शुरू हो गई है यहाँ देख रहे हैं मेरे बहुत सारे साथी है यह फ्रेंट लाइन सूल्जर्स जो है यह ताक लगा के घात लगा के बैठे में किस तरह जो है वो हिरन को जाए तो तब यह बाई बैठे में इन से स्वाल करते हैं बाई कैसा रहा आप कैसा लग रहा आपको यहां आगे और मेरे खायल से शायद पहली दफ़र ही देख रहा हूं मैं भी बच्चा बड़े तो देखे बच्वन में आके देखा था लेकिन अब देखा अच्छा लग जाके हैं लेकिन अंदर जा नहीं सकते हैं तोड़ा सा सेक्योर्टी भी है पब्लिक यहां पर आये देखें बहुत अच्छे लग रहे हैं बहुत फुक्त लग रहे हैं बच्चों को लेकर आएं बच्चे भी इंजॉयमिन करेंगे साथ-साथ तो यह मेरे एक भाई थे जो क माशाला छे बच्चे हैं उसको भी हम शूट करने जा रहे हैं और जाहिर सी बात है बहुत एंजॉय हो रहा है बहुत मज़दार क्योंकि यह एक ऐसे टाइम में जब यह आम पबले के नहीं है तो इसको शूट करने के लिए इंशाला बहुत असानी है हमारी लिए लेकिन ज कर दो कर दो तो यह विजुल्स मैंने अलग से कुछ रिकॉर्ड की हैं आपके देखने के लिए तो बहुत जबर्दस महौल है मुख्तलिफ मीडिया टीम्स यहां आरही हैं के लिए और जो है वो इस सफारी पाक की खुशी को सेलबरेट कर रही हैं बहुत मज़ा रहा है और बड़ा पुर इडियो को देख रहे हैं वो यहां जरूर आए और आके देखें के यह चोटोटे बच्चे कितने खुबसूरत लग रहे हैं और बिला शुबा सफारी पाक जो है उसका महौल बिलकुल एक सफारी की तरह है बिलकुल जंगल वाला महौल है और कराची में इस तरह के पाक्स मुक्तलिफ होने चाहिए और इसमें और मजीद जानवर आने चाहिए तो आपने सफारी पाक के यह रहन देखे और इनके बच्चे भी देखे इनकी खुशियों में मैंने आपको शरीक भी किया अब मिलेंगे किसी और छोटी सी वीडियो में कहीं और अल्ला हाफिज झाल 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 झाल